Hello and welcome to RLR Excel Network. मैं हूं आपका दोस्त और आज की इस अमेजिंग एंड यूनिक वीडियो से हम शुरुआत करने जा रहे हैं एक्सेल के बहुत ही खूबसूरत पावरफुल फीचर के बारे में जिसका नाम है Pivot Table. Pivot Table Excel का एक बहुत ही खूबसूरत एडवांस और यूनिक फीचर है जिसको एक्सेल के अंदर यूज़ किया जाता है बड़े से बड़े large amount of data set को एनालाइज करने के लिए, उसको समराइज करने के लिए। अगर आप एक एक्सेल एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, अगर आप एक एमआईएस यूज़र हैं, तो आपको डेफिनेटली Pivot Table क्या होता है और Pivot Table को हम कैसे इस्तेमाल करते हैं इसकी डीप अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। सो, आज से आगे की आने वाली जितनी भी वीडियोस हैं, लगभग कम से कम सात से दस वीडियोस के अंदर हम Pivot Table को बहुत ही डिटेल में डीप तरीके से सीखने वाले हैं कि कैसे Pivot Table यूज में आता है और कैसे हम Pivot Table को इस्तेमाल कर सकते हैं। सो, चलते हैं इस खूबसूरत फीचर को सीखने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो ज़रूर कर लें, क्योंकि ये वीडियोस और आगे की जितनी भी Pivot Table की आने वाली वीडियोस हैं वो बहुत ही खूबसूरत होने वाली हैं। ऑलराइट, सो चलते हैं अपनी इस वीडियो के अंदर Pivot Table के बेसिक कॉन्सेप्ट को समझना स्टार्ट करते हैं कि कैसे Pivot Table यूज करना चाहिए। सो Pivot Table को यूज करने से पहले सबसे पहले आपके पास एक डेटा सेट होना बहुत ज़रूरी है। डेटा सेट आपका छोटा भी हो सकता है, डेटा सेट आपका बड़ा भी हो सकता है, बट प्रेफरली जो, अ, Pivot Table को यूज किया जाता है वो large amount of data set के अंदर यूज किया जाता है। सो, मेरे पास जो डेटा है वो मैंने एक रॉ डेटा बनाया हुआ है अपनी मर्जी से, सैंपल डेटा आपको समझाने के लिए। आपका ऑफिशियल डेटा इससे बड़ा भी हो सकता है, इससे छोटा भी हो सकता है। सो हम अपने इसी सैंपल डेटा के ऊपर Pivot Table को कैसे यूज कर सकते हैं इसको हम सीखने वाले हैं। Pivot Table को यूज करने से पहले कुछ चीजें जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है, तभी आप Pivot Table को और भी अच्छे से यूज़ कर पाएंगे। सबसे पहला कि अगर आप Pivot Table यूज़ करने जा रहे हैं तो जो आपका डेटा है, रॉ डेटा है, जितना भी आपका रॉ डेटा है उन हर एक रॉ डेटा की जो कॉलम्स हैं उन कॉलम्स की एक हेडिंग होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके डेटा के कॉलम्स की हेडिंग्स नहीं है तो डेफिनेटली Pivot Table आपके लिए इफेक्टिव नहीं होने वाला है, कहीं ना कहीं वो आपके लिए आगे चलकर एरर जनरेट कर सकता है। सो सबसे पहले आप काम करें कि जब भी आप Pivot Table यूज़ करने जा रहे हैं तो आप अपने डेटा के जितने भी कॉलम्स हैं उनकी एक हेडिंग ज़रूर रखें। ऑलराइट, उसके बाद फिर जो है आप Pivot Table को यूज़ करें। Pivot Table को ओपन करना या Pivot Table को स्टार्ट करना बहुत ईजी होता है। उसको स्टार्ट करने के लिए आप दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं। या तो आप जो है इंसर्ट ऑप्शंस के अंदर जाकर जो है Pivot Table को इंसर्ट कर सकते हैं, या फिर आप शॉर्टकट की की हेल्प से भी जो है Pivot Table को इंसर्ट कर सकते हैं। ऑलराइट, सो, हम सबसे पहले क्या करेंगे, दोनों ऑप्शन के यूज करेंगे। पहले ऑप्शन में हम क्या करेंगे, अपने डेटा को या तो कंप्लीटली सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के लिए या तो आप माउस के कर्जर से ऐसे सिलेक्ट कर लें, या अपने डेटा के अंदर कहीं पर भी क्लिक करके कंट्रोल ए के साथ में सिलेक्ट कर लें, या फिर अगर आप अपने डेटा को पूरा सिलेक्ट नहीं करना चाह रहे, क्योंकि हो सकता है कि आपका डेटा जो है बहुत ज़्यादा बड़ा हो, तो आप क्या करें, अपने डेटा के अंदर कहीं पर भी किसी सेल में जो है एक बार क्लिक कर लें। देन इंसर्ट के अंदर जाएं और इंसर्ट के अंदर जाने के बाद यहां पर सबसे पहला आपको ऑप्शन मिलता है Pivot Table का। आप इस Pivot Table के ऊपर क्लिक कर दें। जैसे ही आप Pivot Table के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स खुलकर आएगा और आप पैरेलली बैकग्राउंड में देख सकते हैं कि जितनी भी आपकी डेटा की रेंज है वो ऑटोमेटिकली इस ऑप्शन ने Pivot Table के ऊपर क्लिक करते ही सिलेक्ट कर लिया। ऑटोमेटिकली आपको सिलेक्ट करने की ज़रूरत भी नहीं है। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि मैनुअली आप सिलेक्ट करें तो भी आप मैनुअली इस तरीके से ड्रैग करके सिलेक्ट कर सकते हैं। ऑलराइट, इसके अलावा अगर मान लीजिए आपका जो डेटा है वो इस शीट के अलावा कहीं और पर है, किसी और कनेक्शन को आपने बना रखा है, तो आप यूज एंड एक्सटर्नल डेटा के ऊपर क्लिक करके जो है आप चूज कनेक्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जहां पर भी वो Pivot Table का डेटा है वहां से आप अपने Pivot Table के रॉ डेटा को इंसर्ट करवा सकते हैं। बट इस पहली वीडियो के अंदर हम सबसे पहले इसी शीट के डेटा सेट को यूज करेंगे और Pivot Table को बनाएंगे। सो हम क्या करेंगे, अपने इसी डेटा को सिलेक्ट करेंगे। देन उसके बाद बोलेगा कि आप जो Pivot Table क्रिएट करने जा रहे हैं वो Pivot Table आप इस वर्कबुक की इसी शीट पर क्रिएट करना चाह रहे हैं या फिर एक नई शीट को ऐड करके क्रिएट करेंगे। सो बेसिकली जो होता है डिफॉल्ट ये कहता है आपको कि आप न्यू वर्कशीट को यूज करें। क्यों? क्योंकि जो Pivot Table का रॉ डेटा होता है वो बहुत ही लार्ज अमाउंट में होता है। सो अगर आप उसी शीट के ऊपर कहीं पर भी Pivot Table को भी यूज करेंगे तो आपको एनालाइज करने में आपको बार बार टॉगल करना पड़ेगा। मीन्स एक बार रॉ डेटा को देखने के लिए इधर जाना पड़ेगा, फिर उसके बाद Pivot Table को जो है देखने के लिए इधर जाना पड़ेगा। सो बेसिकली जो है आप एक नई वर्कशीट अगर ऐड करके Pivot Table को यूज करते हैं तो वो आपके लिए ज़्यादा सही होता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि इसी शीट पर यूज करना, आपका जो डेटा है वो छोटा है, तो आप इसके ऊपर क्लिक करके जिस भी सेल के ऊपर क्लिक करके ओके करेंगे तो Pivot Table जो होगा वो यहाँ इंसर्ट हो जाएगा। हम क्या करेंगे, एक नई वर्कशीट ऐड करेंगे। इसके लिए न्यू वर्कशीट के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद ओके के ऊपर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली एक नई वर्कशीट ऐड हो जाएगी और ऐड होने के साथ साथ में आपके लेफ्ट सेक्शन में कुछ जो है Pivot Table नाम से जो है बना हुआ आ जाएगा। ये वो एरिया होता है जहां पर आपकी Pivot Table क्रिएट की जाती है। ऑलराइट, इसके अलावा Pivot Table को क्रिएट करने के लिए कुछ ऑप्शंस दिए जाते हैं जो कि आपके राइट साइड में नजर आते हैं, और ये राइट साइड वाले ऑप्शन जो है ड्रैगिंग वाले होते हैं, यानी कि आप इनको अपनी जरूरत के अनुसार कहीं पर भी मूव कर सकते हो। ऑलराइट, इस Pivot Table की जो फील्ड्स हैं इसके अंदर बेसिकली जो है तीन चार फील्ड्स ही होती हैं जिनका आप इस्तेमाल करते हुए जो है Pivot Table को क्रिएट करते हैं। लेकिन ये फील्ड्स जो है बहुत ही नॉलेजेबल होती हैं। अगर आप इनको अच्छे से समझ जाते हैं कि किस फील्ड के अंदर किस डेटा को रख करके हम अपने डेटा को एनालाइज कर सकते हैं, तो आप एक बेहतर एक्सपर्ट बन सकते हैं, एक्सेल एक्सपर्ट। ऑलराइट, इस Pivot Table फील्ड्स के अंदर जो है बेसिकली तीन चार फील्ड्स होते हैं। सबसे पहला कि यहाँ पर जो है ये जो आपको ऑप्शंस दिख रहे हैं ये सारे के सारे वो कॉलम्स के जो है हेडर्स होते हैं जो कि आपके रॉ डेटा में अवेलेबल हैं। यानी कि आप देख सकते हैं आपके रॉ डेटा के अंदर ये कॉलम्स हैं, वो सारे के सारे आपकी इस Pivot Table फील्ड्स के अंदर जो है यहाँ पर नजर आते हैं। तो आप इनको सेलेक्ट करके जो है इनका यूज कर सकते हैं। अगर आपकी Pivot Table की फील्ड्स हैं वो बहुत ज़्यादा हैं तो आप यहाँ से उनको सर्च भी कर सकते हैं। ऑलराइट, इसके अलावा जो ये सारे के सारे कॉलम्स होते हैं, हमें क्या करना होता है, ये इन चार डेटा एरिया के अंदर जो है, अ, पुल करना होता है, जिसमें से हम क्या करते हैं, सबसे पहले का यूज करते हैं फिल्टर्स, दूसरा कॉलम्स, तीसरा रोज और चौथा वैल्यूज। मान लीजिए अगर आप जो है इनके अंदर किसी भी कॉलम्स या किसी भी फील्ड का यूज करते हैं तो कैसे कर सकते हैं, इसका एक सिंपल तरीके से हम समझते हैं। उदाहरण के तौर पे मान लेते हैं कि हम एम्प्लॉई आईडी को जो है फिल्टर करना चाह रहे हैं या उसके बारे में जानकारी लेना चाह रहे हैं, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, एम्प्लॉई वाली आईडी को सिलेक्ट करेंगे और फिल्टर वाले एरिया के अंदर ड्रैग कर देंगे। जैसे ही ड्रैग करेंगे तो क्या करेगा कि यहाँ पर जो है आपके Pivot Table के डेटा के अंदर जो है एक फिल्टर नाम से बटन ऐड हो जाएगा आपकी एम्प्लॉई आईडी के नाम से। देख रहे हैं आप, जो कि आपके हेडर का नाम था एम्प्लॉई आईडी, वो ऑटोमेटिकली चेक हो चुका है, फिल्टर के अंदर हमने ऐड किया था इसलिए वो यहाँ पर ऐड हो चुका है। अब जो भी आप डेटा चाहें उसको आप फिल्टर कर सकते हैं। देख रहे हैं, अगर आप मल्टीपल फिल्टर करना चाह रहे हैं तो आप जो है मल्टीपल के ऊपर क्लिक करके जो है भी आप ऐसे भी फिल्टर कर सकते हैं, ऐसे चेक मार्क लगा सकते हैं। उसके बाद आप ओके कर सकते हैं तो आपको जो डेटा है उनका नज़र आ जाएगा। बट अभी हमने कोई डेटा इंसर्ट नहीं करवाया है तो इसलिए यहाँ पर कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है। ऑलराइट, इसके अलावा सेम अगर मान लीजिए इसी एम्प्लॉई आईडी को जो है मैं कॉलम्स के अंदर ऐड कर देता हूं तो ये क्या करेगा, आपके एम्प्लॉई आईडी को जो है कॉलम्स में जो है दिखा देगा। जैसे ये देखिए, जितनी भी आपकी एम्प्लॉई आईडी थी उन सबको इसने क्या किया, कॉलम वाइज जो है सेग्रीगेट कर दिया इजी तरीके से। सेम इसी तरीके से अगर आप अपने एम्प्लॉई आईडी को जो है रो के अंदर दिखाना चाह रहे हैं तो आप रो के अंदर ड्रैग कर देंगे तो आपकी जो एम्प्लॉई आईडी होंगी वो सारी की सारी रो में नजर आ जाएंगी। सो बेसिकली जो आपका ये एक और चीज, कभी-कभी क्या होता है कि जैसे आप अपने Pivot Table के डेटा के अंदर से जो है कहीं बाहर क्लिक कर देते हैं तो आपकी जो Pivot Table की फील्ड्स हैं वो गायब हो जाती हैं। तो इनको दोबारा लाने के लिए आप क्या करें, इसके अंदर अपने डेटा के अंदर कहीं पर भी क्लिक कर दें और आपकी जो Pivot Table की फील्ड्स हैं वो आ जाएंगी। बहुत बार लोगों को कंफ्यूजन होती है कि Pivot Table की फील्ड्स गायब हो गई, हम इनको कैसे लाएं। सो ये भी एक तरीका है Pivot Table की फील्ड्स को लाने के लिए। ऑलराइट, सो कॉलम्स और रो का जो इस्तेमाल करना वो बहुत ही इजी होता है। आप, अ, बेसिकली इसको यूज कर सकते हैं आप अपने डेटा को जो है रो और कॉलम वाइज दिखाने के लिए। फिल्टर्स जो कि आपका डेटा फिल्टर करने के लिए यूज किया जाता है, सो आप इसको जो है फिल्टर के अंदर तभी रखें जब आपको कोई डेटा फिल्टर करना हो। सो ये इन तीनों ऑप्शंस का यूज है। इसके अलावा जो चौथा और फाइनल बॉक्स है, एरिया है, जहां पर हम अपने उन कॉलम्स को पास करते हैं जिन कॉलम्स के अंदर आपका कैलकुलेशन टाइप का डेटा होता है।
मान लीजिए आप कोई सेल कैलकुलेट कर रहे हैं या आप कोई टाइप की भी कैलकुलेशन कर रहे हैं तो उस फील्ड को या उस कॉलम को आप अपने इस वैल्यूज वाली फील्ड के अंदर रखेंगे। ऑलराइट, जैसे मान लीजिए मैं चाह रहा हूं कि एम्प्लॉय आईडी के हिसाब से आ, उनकी जनवरी की सेल कितनी है, तो आप क्या करेंगे, जनवरी वाले डेटा को सिलेक्ट करेंगे और अपने वैल्यूज वाले के अंदर ऐड कर देंगे। ऑलराइट, देख सकते हैं कि एम्प्लॉय वाइज उनकी आईडी वाइज उन्होंने जनवरी के अंदर कितनी सेल की है, ये सारा का सारा डेटा यहाँ पर दिख गया। एक और चीज़ आपको Pivot Table को यूज करते समय ध्यान में रखने वाली कि जब भी आप Pivot Table यूज करते हैं और Pivot Table के अंदर कोई डेटा इंसर्ट करते हैं तो जो इंसर्ट होता है डेटा, वो डेटा आपका यूनिक होता है, कभी भी डुप्लीकेट डेटा इंसर्ट नहीं होता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर आप अपने रॉ डेटा के अंदर देखें तो आपके जो डिपार्टमेंट है वो है S B I, H D F C और आई सी आई, यही तीन डिपार्टमेंट हैं जो कि बार-बार रिपीट हो रहे हैं। ऑलराइट, बट अगर मैं इसको अपने Pivot Table के अंदर इंसर्ट करूंगा तो ये क्या करेगा, यूनिक जो आपके ये हेडर्स हैं, जो डिपार्टमेंट है, उनको इंसर्ट करेगा। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मैंने जो है एम्प्लॉय आईडी को, अगर आप हटाना चाहते हैं किसी फील्ड को तो आप उसको ड्रैग करके ऊपर की तरफ मूव कर सकते हैं, वो हट भी जाएगा। ऑलराइट, मान लीजिए मैं डिपार्टमेंट ऐड करता हूं, डिपार्टमेंट को मैं सिलेक्ट करूंगा अपने रो के अंदर। अब देखिए यहां पर देख रहे हैं आप, यहां पर जो है आपके डिपार्टमेंट कितनी टाइम्स जो है रिपीटेड थे, लेकिन Pivot Table के अंदर जब आप इंसर्ट करते हैं तो वो आपका यूनिक इंसर्ट होता है और उसी के हिसाब से बता रहा है यूनिकली कि आपकी जनवरी के अंदर टोटल सेल कितनी हुई है। देख रहे हैं आप, बहुत ही इजी तरीके से बताता है। बट अगर आप इसका बाइफर्केशन भी देखना चाहते हैं तो आप सिंपली क्या कर सकते हैं कि आप किसी भी डेटा के ऊपर जाएंगे, उसको डबल क्लिक जस्ट कर दें। जैसे आप डबल क्लिक करेंगे तो उसका एक बाइफर्केशन एक नई शीट के ऊपर ऐड होकर आ जाएगा कि कितनी उसकी सेल हुई है, कब हुई है, कितनी हुई है और टोटल सेल कितनी हुई है, किस एम्प्लॉय ने की है, उसकी आईडी क्या है, सब कुछ डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ में एक नई वर्कशीट में ऐड हो जाता है। आप इसको चाहे तो राइट क्लिक करके डिलीट भी कर सकते हैं। ये एच डी एफ सी का था, अगर आप एस बी आई का चाहें तो एस बी आई के ऊपर डबल क्लिक करेंगे, आपका एस बी आई का डेटा जो है बाइफर्केट होकर आ जाएगा बहुत खूबसूरत तरीके से। यहाँ पर आप देख रहे हैं, आपको ना तो फिल्टर यूज करने की जरूरत है, ना यहाँ पर आपको काउंटिफ लगाकर जो है डेटा को यूनिकली फाइंड आउट करने की जरूरत है। आपका Pivot Table ऑटोमेटिकली आपके फॉर्मूलाज को कंक्लूड करके जैसे आप डेटा को चाहते हैं वैसे आपके सामने प्रेजेंट कर देता है। ऑलराइट, मैं इस वाली शीट को भी जो है राइट क्लिक करके डिलीट कर देता हूं। ऑलराइट, अब मान लीजिए आप इनमें से किसी फील्ड को हटाना चाहते हैं तो फील्ड को हटाने के लिए भी और तरीके होते हैं। या तो आप इसको ऐसे तरीके से ड्रैग कर सकते हैं या फिर इसके पैरेलली जो ये छोटा सा बटन बना हुआ है इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और रिमूव फील्ड के ऊपर भी अगर आप क्लिक कर देंगे तो ये जो फील्ड एडेड है इस एरिया के अंदर वो हट जाएगी। फॉर एग्जाम्पल ये देखिए हट गई यहाँ से। अब आप चाहें तो दोबारा भी ऐड कर सकते हैं। मान लीजिए इस बार मैंने नेम को ऐड कर दिया तो नेम वाइज जो है टोटल सेल कितनी हुई है जनवरी की इनकी यहाँ पर नजर आ चुकी है। इसके अलावा जैसे अभी आप देख रहे हैं तो आपको जो है सिर्फ और सिर्फ जो है इनका सम नजर आ रहा है, बट अगर आप इनका काउंट देखना चाह रहे हैं या एवरेज देखना चाह रहे हैं, इस तरीके की भी कैलकुलेशन अगर आप देखना चाह रहे हैं तो सिंपली आप क्या कर सकते हैं, अपने वैल्यूज के अंदर जाएंगे एंड आप क्या करेंगे, वैल्यू फील्ड सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करेंगे एंड then यहां पर देख रहे हैं समराइज वैल्यू फील्ड बाई। कैसे समराइज कर रहे हैं आप सम के थ्रू। अगर आप काउंट करना चाह रहे हैं तो आप काउंट के ऊपर क्लिक करें, या आप अगर एवरेज लगाना चाह रहे हैं तो आप एवरेज के ऊपर क्लिक करें, ओके करेंगे तो उनका एवरेज भी आ जाएगा। देख रहे हैं कि टोटल उनका जो एवरेज है वो कितना है। अगर आप जो है इनका काउंट देखना चाह रहे हैं तो आप काउंट देखने के लिए भी काउंट सेलेक्ट कर सकते हैं और ओके कर देंगे तो इनका काउंट भी आ जाएगा बहुत ईजी तरीके से। ऑलराइट, Pivot Table यूज करते समय कभी-कभी आपके साथ होता है कि मान लीजिए आप Pivot Table के अंदर हैं और गलती से आपके इस Pivot Table के क्रॉस बटन के ऊपर क्लिक हो गया, तो क्या होता है कि आपके Pivot Table के फील्ड्स हट जाते हैं। उसके बाद अगर आप कहीं भी अपने Pivot Table के एरिया में क्लिक भी करते हैं तो आपका डेटा नहीं आता है। सो, उस कंडीशन में आप क्या करेंगे, यहां पर जो है एक एनालाइज टैब ऐड हुआ है। ये एनालाइज टैब तभी ऐड होता है जब आप अपने Pivot Table को इंसर्ट करते हैं। उससे पहले ये जो फील्ड्स होती हैं वो नहीं ऐड होती हैं। जैसे अगर आप किसी दूसरी शीट के ऊपर जाएंगे तो आप देखेंगे वो फील्ड नहीं नजर आएगी, वो टैब नहीं नजर आएगा। बट अगर आप Pivot Table जिस शीट के ऊपर इंसर्टेड है उसके ऊपर जाएंगे तो वो नजर आता है। तो आप क्या करेंगे, उस फील्ड्स को लाने के लिए आप एनालाइज के ऊपर जाएंगे और यहां से फील्ड लिस्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे तो आपकी ये जो फील्ड है वो दोबारा आ जाएगी। सो, इस तरीके से आप अपनी फील्ड्स को भी जो है ला सकते हैं। ये एक कॉमन प्रॉब्लम है जो कि आपके Pivot Table यूजर्स जो यूज करते हैं इनको, उसको ये प्रॉब्लम फेस होती है। सो, आप इसका भी ध्यान रख सकते हैं। ऑलराइट, अब एक और एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। मान लेते हैं कि हमें जो है डिपार्टमेंट वाइज जो है टोटल सेल चाहिए, तो हम क्या करेंगे, फटाफट जो है इसको हटा देंगे। इसके लिए हम इसको ऊपर ड्रैग कर देते हैं या फिर आप जो इसके ऊपर क्लिक करके जो है रिमूव फील्ड कर सकते हैं। देख सकते हैं Pivot Table ब्लैंक हो चुका है। अब मान लीजिए आपके जो कॉलम्स हैं वो बहुत ज़्यादा हैं और आप जो है किसी चीज़ को जो है सर्च करना चाह रहे हो, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है सर्च कर देंगे। जैसे मान लीजिए मैं टोटल सेल सर्च करना चाह रहा हूँ, मैंने टोटल सेलेक्ट किया। अब आपने देखा था कि लास्ट टाइम जो हमने डेटा को इंसर्ट किया था वो हमने कैसे किया था, हमने इसको तर, इस तरीके से क्लिक करके ड्रैग किया था। बट अगर आप ड्रैग नहीं करना चाह रहे हैं तो इसके अलावा एक देख रहे हैं चेक बॉक्स नाम से बटन होता है। अगर आप जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो एक्सेल क्या करता है, ऑटोमेटिकली समझ जाता है कि इस वाले कॉलम के अंदर आपका न्यूमेरिकल डेटा है जिसको आप कैलकुलेशन के लिए यूज करोगे। तो जैसे ही आप क्लिक करते हो तो वो ऑटोमेटिकली क्या करता है, अपने वैल्यूज वाली फील्ड के अंदर इंसर्ट कर देता है बिना किसी टेंशन के, आपको सोचने की भी जरूरत नहीं है। ये बहुत ही खूबसूरत और एडवांस लेवल पर Pivot Table सोचता है और जितना आप चाहते हो उससे ये बेहतर करके दिखाने में आपकी मदद करता है। ऑलराइट, अब मान लीजिए मैं डिपार्टमेंट जानना चाह रहा हूं तो मैं डिपार्टमेंट के लिए यहां पर डिपार्टमेंट सर्च कर लेता हूं।
देख सकते हैं डिपार्टमेंट आ चुका। अब मैं जैसे इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो ऑटोमेटिकली देख रहे हैं ये रो के अंदर ऐड हो गया। ये चाहे तो कॉलम के अंदर भी ऐड हो सकता था, लेकिन ये रो के अंदर ऐड हुआ है क्योंकि डिफॉल्टली Pivot Table जो होता है रो को ज़्यादा प्रेफरेंस देता है, क्योंकि रो वाइज जो डेटा एनालाइज करना होता है वो बहुत ज़्यादा ईजी और अंडरस्टैंडिंग होता है as compare to column wise data को रिप्रेजेंट करना। सो डिफॉल्ट अगर आप क्लिक कर देंगे तो वो ऑटोमेटिकली जो है आपके रो वाले फील्ड के अंदर ऐड हो जाएगा। सो इस तरीके से आप यहाँ पर एनालाइज कर सकते हैं। ये बहुत खूबसूरत और बहुत ही यूनिक तरीका है Pivot Table को यूज करने का, और Pivot Table के साथ आप कैसे और भी बहुत तरीके से कैलकुलेशंस कर सकते हैं, ये हम अपने आगे की आने वाली वीडियोस के अंदर हम सीखने वाले हैं। ये जो हमारी Pivot Table की फर्स्ट वीडियो थी, इसके अंदर जस्ट हमने बेसिक चीज़ों को समझा है कि कैसे हम Pivot Table इंसर्ट कराते हैं, Pivot Table क्या होता है, Pivot Table के अंदर कैसे कैसे फील्ड्स होते हैं, Pivot Table किस तरीके से किस पैरामीटर के बेस पर काम करता है। हमने सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो के अंदर बेसिक कॉन्सेप्ट को समझा है और यूज़ किया है। बट जो आगे की आने वाली वीडियोस हैं उनके अंदर हम बहुत डिटेल और डीप में जाने वाले हैं कि Pivot Table को हम कैसे एनहांस तरीके से और भी बेहतर तरीके से Pivot Table को यूज़ कर सकते हैं। ऑलराइट, सो आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये आज की वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, क्योंकि ये Pivot Table बहुत खूबसूरत तरीका है अपने डेटा को रिप्रेजेंट करने के लिए। ऑलराइट, सो आज की इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।